कई बार आपने ये सुना होगा कि छिपकली के खाने में गिरने के कारण लोगों की मौत हो जाती है लेकिन आपको बता दे कि ये बात पूरी तरह सच नहीं है क्योंकि पूरी दुनिया में सिर्फ गीला मौन्स्टर और मैक्सिकन बीडिट लिजार्ड ही ऐसी दो छिपकली की परजातियां है जो की जहरीली होती है और ये दोनों ही इंडिया में नहीं पाई जाती तेकिन फिर ये नॉर्मल छिपकली के खाने में गिरने से इंसान की मौत कैसे हो जाती है चलिए जानते हैं दरसल दोस्तों खाने में छिपकली के गिरने से किसी की भी मौत नहीं हो सकती क्योंकि घर में पाई जाने वाली ये छिपकली बिल्कुल भी जहरीली नहीं होती असल में होता ही है कि छिपकली के शरीर पर ऐसे डेडली वायरस और बैक्टीरियाज होते हैं जो कि कई बार इंसान की मौत का कारण बनते हैं दोस्तों ये है एफ्रिकन लेंड स्नेल जो कि स्नेल्स की सबसे बड़ी प्रजातियों में से एक है जिसका आकार 20-30 सेंटिमीटर तक हो सकता है क्या आपको पता है कि ओस्टिच घोले से भी जादा तेज दोड़ सकता है वैसे कि आपने कभी घोले की सवारी की है कमेंट करके जरूर बताना